हाय एवरीवन, सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले I am very very disappointed, क्योंकि देखो अभी TCS results के बारे में कुछ स्टूडेंट्स कुछ ऐसी हरकतें कर रहे हैं जो कि बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है और आपको वो चीज़ आगे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देगी। मतलब मुझे समझ में नहीं आता कि चलो अब आपका सिलेक्शन भी हो गया है, बट इतनी इनमैच्योरिटी आप कैसे दिखा सकते हो? Because अभी तक काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जिनको टीसीएस की तरफ से कोई मेल नहीं आया है, मतलब उनको ऑफर लेटर आ गया है बट उनको कोई मेल नहीं आया है NSR जनरेशन का या Background Verification का, तब भी वो NSR जनरेट कर रहे हैं, IT pin generate कर रहे हैं। भाई तुम्हें टीसीएस के इंस्ट्रक्शन पे चलना है, तुम्हें यूट्यूब के इंस्ट्रक्शन पे नहीं चलना कि किसी ने आके बोल दिया कि NSR जनरेट कर लो तो NSR जनरेट करना स्टार्ट कर दिया। जब टीसीएस बोलेगी तब करना है। तुम इतनी तुमने मेहनत करी, तुमने ऑफर लेटर दिया, इंटरव्यू निकाले, लास्ट मोमेंट पे जाके क्यों तुम अपनी वाट लगवाना चाह रहे हो भाई? देखो जब तक टीसीएस की तरफ से कोई ऑफिशियल कम्युनिकेशन नहीं आएगा about the background verification, about the NSR, about the IT pin, about the explore mail, तब तक कोई भी कोई खुरापात नहीं करेगा। ये बात ध्यान से सुन लेना, एक बड़े भाई की तरह ये बात आपको समझा रहा हूं। ऐसी गलतियां भारी पड़ जाती हैं because NSR में एम्प्लॉयमेंट के डिटेल्स आते हैं, ठीक है, और वो कंपनी जब तक आपको नहीं बोलेगी NSR जनरेट करने के लिए तब तक कोई खोलेगा भी नहीं कि NSR क्या होता है, ठीक है। ये आपने नया शब्द सुन लिया, एक्साइटेड हो गए खुशी खुशी में, अभी तो खुशी खुशी लग रही है, बाद में ये जाके प्रॉब्लम क्रिएट कर देगी। तो ऐसी बचकानी हरकतें मत किया करो, ठीक है। मेरे को बहुत सारे कल मैं मतलब मैंने बोला कि कल इतने सारे मेरे को मैसेज रिसीव हो रहे हैं, भैया NSR कैसे जनरेट करूं। मैंने पूछा टीसीएस की तरफ से मेल आया, नहीं आया। ये क्या हरकतें हैं भाई, तुम अपने पैर पर क्यों कुल्हाड़ी मारना चाह रहे हो? मेरे को ये बात समझ में ही नहीं आ रही है। तो अपनी एक्साइटमेंट थोड़ी कम करो, हो गया है सिलेक्शन, कंपनियां धीरे धीरे चलती हैं, ठीक है। अपने पैर पर कुल्हाड़ी मत मारो, जब तक ऑफिशियल कम्युनिकेशन नहीं आएगा तब तक तुम्हें कुछ नहीं करना है, शांति से बैठ जाओ, ठीक है। सिलेक्शन हो गया, बहुत अच्छी बात है, बट अब अपने पैर पर कुल्हाड़ी मत मारो, ठीक है। तो ये बात इंस्ट्रक्शन क्लियर है। देखो इंस्ट्रक्शन एक बार रिपीट कर देता हूं, जब तक टीसीएस की तरफ से ऑफिशियल आपको कोई भी चीज का मेल नहीं आएगा, कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं आएगी, तब तक आपको कोई भी खुराफात नहीं करनी है, तब तक आपको कुछ भी नहीं करना है, तब तक आराम से बैठो, एंजॉय your success, ठीक है, पार्टी करो, चिल मारो। जब टीसीएस की तरफ से आएगा then you only have to do whatever they are talking about, और वो आपको प्रॉपर गाइडेंस देंगे, प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं टीसीएस के रिजल्ट्स के बारे में। तो जो टीसीएस के रिजल्ट्स हैं, देखो हुआ क्या, टीसीएस के रिजल्ट्स एक पर्टिकुलर, जैसे अगर अपन रीजन उठा लें तो रीजन वाइज चल रहे हैं। अभी बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे कंफ्यूजन है, तो मैं पहला कंफ्यूजन दूर कर, कर देता हूं। काफी सारे बच्चों को डॉक्यूमेंट रिवर्ट करने का मेल आया है कि आप एक पीडीएफ में कंपाइल कर दो डॉक्यूमेंट और रिवर्ट कर दो मेल पर, ठीक है। तो ये वाला मेल आया है काफी सारे बच्चों को। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं क्या ये सिलेक्शन है, तो यस ये सिलेक्शन है, ठीक है, ये सिलेक्शन का ही मेल है।
तो काफ़ी बच्चों को तो ये आ गया है बट उनको ऑफर लेटर नहीं आया है। तो देखो रीजन वाइज भी होता है कि कौन से ऑफिस में कितनी जॉब वैकेंसीज है, उस हिसाब से ऑफर लेटर्स भी रोल आउट होते हैं। तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, अगर आपको ये वाला मेल आ गया है मोस्टली you are selected, बस ऑफर लेटर की एक कमी है, ठीक है। कई बच्चे जिनको ऑफर लेटर आ चुका है बट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मेल नहीं आया है, तो जब आपने इंटरव्यू दिया था तो जो आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हुए थे उसके बाद मोस्टली उनको नहीं जरूरत पड़ रही होगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, इसलिए आपको नहीं आया। आपको अब लगा, अब डायरेक्ट आपको बैकग्राउंड चेक का मेल आएगा, ठीक है, बैकग्राउंड चेक का आपको मेल आएगा, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपना अपलोड करना है और आपको ये जरूरत नहीं है। जिनको भी ऑफर लेटर आ गया दैट इज फाइनल थिंग कि हाँ आपका सिलेक्शन है, और जिन लोगों को डॉक्यूमेंट रिवर्ट करने को आ गया है उनका यह है कि उनका भी सिलेक्शन है बट अभी उनका ऑफर लेटर आना बाकी है, आपको पोर्टल चेक करना पड़ेगा, पोर्टल पे आपका ऑफर लेटर आ जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, अभी दो चीज़ें और है, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनके अभी इंटरव्यूज भी चल रहे हैं, तो जिनके इंटरव्यूज चल रहे हैं उनको अभी कोई एक्शन नहीं लेना, आपके प्रोसेस को स्मूथ जाने दो। कई बच्चे ऐसे हैं जिनको ना डॉक्यूमेंट का मेल आया ना ऑफर लेटर का मेल आया, दोनों ही चीज़ें नहीं आई उनको, ना डॉक्यूमेंट का आया है ना ऑफर लेटर आया है। तो देखो सबसे पहले चीज़ ये रीजन वाइज हो रहा है, ठीक है, किसी एक रीजन में आ गए, एक रीजन में आ गए। जैसे कि अगर आप देखोगे तो नागपुर रीजन में, अ, जो है आपका, अ, वो डॉक्यूमेंट वाले मेल्स आ गए, कोलकाता में डायरेक्ट ऑफर लेटर आ गए। तो आप अपने रीजन वाइज सोचो कि आपके रीजन में क्या हो रहा है, ठीक है। आप आसपास के बच्चों से कनेक्ट कर लो, पूछ लो अगर किसी को आया है, डॉक्यूमेंट आया है, ऑफर लेटर आया है, तो थोड़ा सा कम्युनिटी में पूछ लो, उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। बाकी जैसे ही आपको जो फाइनल आपका ऑफर लेटर आ जाता है, Background Verification का मेल है वो आपको टीसीएस कर जाएगी, आपको Background Verification के लिए प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, तो उसके लिए टेंशन मत लेना। बाकी एक चीज इंपॉर्टेंट है कि जितने भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, बिल्कुल स्टार्टिंग से टेंथ से सबको ये ही टाइम है करेक्ट करवा लो, ठीक है। अगर किसी में कुछ भी मिस्टेक हो सबको करेक्ट करवा लो, क्योंकि लास्ट टाइम पे फिर काफ़ी बोल, बच्चे बोलते हैं कि भैया इस डॉक्यूमेंट की वजह से मेरा मतलब, अ, लेट हो गया वेरिफिकेशन में या इससे लेट हो गया। तो देखो ये अभी का टाइम है ना, आलस अपना छोड़ देना, इस टाइम पे करा लो। दूसरी बात, काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि, अ, पासपोर्ट मैंडेटरी है क्या? तो देखो पासपोर्ट, अ, ऐसा होता है कि अगर आप आपको पासपोर्ट लगाना होता है, अगर आपके पास नहीं है वो आपको ऑप्शनल के सेक्शन में देंगे, लेकिन आपको बाद में सबमिट करना पड़ेगा। लेकिन अभी पासपोर्ट आपको, अ, लेने में पंद्रह से बीस दिन लगते हैं वेरीफाई, वेरिफिकेशन वगैरह होने में, है ना। तो आप पासपोर्ट की रिक्वेस्ट डाल दो अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो, ठीक है। पंद्रह से बीस दिन में आपका वेरिफिकेशन होकर पासपोर्ट आ जाएगा, तब तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि बैकग्राउंड चेक वगैरह तब आपके चल रहे होंगे, ठीक है। सो पासपोर्ट की रिक्वेस्ट डाल दो जिनके भी पास पासपोर्ट नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर आपने उस टाइम पे पासपोर्ट नहीं डाला तो आपको बाद में डालना पड़ेगा, ऑप्शनल होता है बट आपको बाद में डालना पड़ता है, ठीक है। तो पासपोर्ट की रिक्वेस्ट डाल देना। बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सारे गैदर कर लो। अगर आपका अभी लास्ट सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है, जब आपका रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आपके बैकग्राउंड वाले वेरिफिकेशन में आपकी मार्कशीट अपलोड होंगी, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई भी मार्कशीट रिलेटेड कमी है उससे आपको प्रॉब्लम एज सच नहीं आएगी कि आपको Background Verification में कोई प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है। वो आपके टीसीएस कॉन्टैक्ट में रखती है, उनको पता होता है कि काफ़ी सारे बच्चे होते हैं जिनकी मार्कशीट नहीं आती है, ठीक है। तो उस चीज़ की भी आपको टेंशन नहीं लेनी है। बाकी जो अभी आपको सबसे पहले मेल्स आना रिसीव होगा वो होगा एक्सप्लोर का।
एक्सप्लोर प्लेटफॉर्म और उसके जो डिटेल्स हैं उसका मेल आपको आएगा with login ID and password. तो उस पर एक बार ध्यान बनाए रखना, जैसे ही वो मेल आता है आपको लिस्ट ऑफ कोर्सेज मिलेंगे तो आप उनको कंप्लीट करना स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, ये बात भी क्लियर है। बाकी अब नीचे कमेंट सेक्शन आपका खुद का है, आपस में किसी को पूछना हो कि कौन से स्टेट से आप हो, आपका रिजल्ट आया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आया, तो आप कमेंट में डिस्कस कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.